अमेरिका के राष्टपती डोनाइट्रम यूँ तो कहने को तो एहमदाबाद में सिर्फ तीन घंटे रुखेंगे लेकिन इन तीन घंटों के लिए जितना पैसा लगाया जा रहा है जिस तरह से पैसे को पानी की तरह बाहया जा रहा है लेकिन इस दोरान जो एयरपोर्ट से जिस रोड पर उनका रोड शो होगा उस सड़क को दोबारा नए तरीके से बनाया जा रहा है और 15 किलोमीटर की सड़क को बनाने में जो लागत आ रही है वो आ रही है लगभग 60 करोड रूपे बहुत इस से जो जो की जोबडिया है और सड़क के किनारे दिखती है वो नहीं दिखेंगी डोनाल्ड टरम्प को जिसके उपर सरकार की काफी सेदा अलोचना भी हो रही है लेकिन सरकार को इस वक्त अलोचना से फरक नहीं पड़े जा वामेगरी का कि राश्टपती फरवरी के आखिर में जैसे ही भारत में आएंगे तब तक ये सबी काम पूर हो चुके होंगे और इसके अलावा जिस दोरान वो रहेंगे ऐसा कहा जा रहा है कि 10 करोल सिर्फ और सिर्फ खाने पर ही खर्च होंगे अब जब इतना महंगा और सरकार इतने जादा पैसा खर्च कर रहे हैं तो जाहिर सी बाद है प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ये बात दिखाना चाते है कि जिस राज्य के वो इतने साल तक मुख्या मंत्री रही है और ये जो सपना उन्होंने देखा था इस दुनिया का सबसे बड़ा क्रेकेट स्टेडियम इंडिया में हो डोनाल्ड ट्रम्प ने अमेरिकी मीडिया को से भी बात करते हुए बताया कि प्रियम मोदी का सपना था दुनिया का सबसे बड़ा स्टेडियम बनाना और वो उसका उद्गाटन मुझसे करवा रही है इससे अच्छी बात और क्या हो सकती है जायर सी बात है डोनालlo Engstr time प्रियम अमेरिकी मोदी के बारे में बात करते है या कोई थे देश का प्रिय बात वारत का प्रदान मेंत्री कोई भी हो उसको सभी एजत से बात करते हैं क्योंकि बारत में वो एक अपना दोस्त नहीं बलकि दुनिया का सबसे बड़ा बाजार देखते हैं और जब दुनिया का सबसे बड़ा बाजार कोई देश हो तो जाहिर सी बात है अपने आफ वो दोस्त हो जाता है अमरीका का और उसी तरह से भारत अमरीका का वो घरनिश्ट मित्र है अमेरिका को भी भारत से बहुत सी उम्मीद है और भारत को भी अमेरिका से बहुत सी उम्मीद है अब जब डोनाइट सब एहमदाबाद आएंगे एहमदाबाद गुजरात के सबसे डेवलोप्ड नहीं शेहरों में से गिना जाता है तो जाहिर सी बात है उसमें कोई भी कमी नहीं दिखे इस बात की पूरी कोशिश में है गुजरा सरकार और इसलिए पैसा पानी की तरह बहाया भी जा रहा है तो चलिए दोस्तों मैं राहूल चोधरी फिलान इस वीडियो के ले इतना ही आगे भी सी तरह की देश दुनिया बोली फोड और मार्मा खेल की तमाम खबरों के लिए बने रही है मेरे साथ चैमाता दी